हमें याद रखना है कि समस्याओं से समाधान की यात्रा ही बुद्ध की यात्रा है बुद्ध ने महल इसलिए नहीं छोड़ा था क्योंकि उन्हें कोई कष्ट था बुद्ध ने महल राजसी ठाट बाट उसे इसलिए छोड़ा था क्योंकि उनके लिए उपलब्त सबसुख सुविधाओं के बाद भी दूसरों के जीवन में दुख था यदि हमें विश्व को सुखी बनाना है तो स्वसे निकल कर संसार संकुची सोच को त्याग कर समगर्ता का ये बुद्ध मंत्र ही एक मात्र रास्ता है हमें हमारे आसपास गरीबी से जूज रहें लोगों के बारे में सोचना ही होगा हमें संसाधनों के अभाओं में फसे देशों के बारे में सोचना ही रहेगा एक बहतर और स्थीर विश्व की स्थापना के लिए यही एक मार्ग है यही आवश्यक है आज यह समय की मांग है कि हर व्यक्ति की हर राश की प्राथ्मिक्ता अपने देश के हित के साथ ही विश्व हित भी विश्व हित भी हो ग्लोबल वर्ल इंट्रेस भी हो साथियों यह बात सर्वस्विकारिय है कि आज का यह समय इस सदी का सबसे चैलेंजिंग समय है आज एक और महिनों से दो देशों में युद्ध चल रहा है तो वहीं दुनिया आर्थिक अस्थिर्ता से भी गुजर रही है आतंगवाद और मज़भी उन्माज जैसे खत्रे मानवता की आत्मा पर प्रहार कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज जैसी चिनोती पूरी मानोता के अस्तित्व पर आफ़त बनकर मंड़ा रही है ग्लेशियर्स प्रिगल रहे हैं इकोलोजी नस्ट हो रही हैं प्रजातियां बिलुक्त हो रही हैं लेकिन इस सब के बीच हमारे आप जैसे करोडों लोग भी हैं जिने बुद्ध में आस्ता है जीव मात्र के कल्यान में विश्वास है ये उमीद ये विश्वास ही इस धर्ती की सबसे बड़ी ताकत है ज़िए उमीद एक जूट होगी तो बुद्ध का धम्म विश्व की धारना बन जाएगा बुद्ध का बोद मानवता का विश्वास बन जाएगा बुद्ध का विश्वास बन जाएगा